नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं टर्म वन और टर्म टू के बारे में। बच्चों ने काफ़ी हमें रिक्वेस्ट करी कि सर इसके बारे में ट्यूटोरियल डाल दो। यार एक्चुअली हमने इसलिए नहीं डाली थी क्योंकि चीज़ें जो हैं वो प्रॉपरली नहीं लॉन्च हुई थी अब तक कि यार क्या क्या कोर्स है क्या क्या नहीं है। तो ढंग से एनालाइज वगैरह करने के बाद जो है थोड़ा सा टाइम के बाद मैं इस ट्यूटोरियल को आपके सामने रख रहा हूँ। ध्यान से अंत तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि एमसीक्यूज वगैरह को कैसे हैंडल करना है और आपको अपनी पढ़ाई कैसे करनी है, ये सारी बातें आज की ट्यूटोरियल में मैं आपको बताने वाला हूं। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ट्यूटोरियल और अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि अब सीबीएसई ने, क्योंकि पिछले साल जो है वो एग्जाम्स नहीं हुए थे, पहले मार्च में एग्जाम्स शेड्यूल्ड थे 2020 में, उसको चेंज करके मई में कर दिया गया, लेकिन जब भैया कोविड भैया ने जब बहुत ज्यादा प्रकोप करा तो इसलिए CBSE had to cancel the examinations. तो इस साल उस कैंसिलेशन से बचने के लिए सीबीएसई ने पूरे कोर्स को दो पार्ट में स्प्लिट कर दिया है। सबसे पहले आपका टर्म वन है जिसका पेपर नवंबर दिसंबर में होगा और दूसरा वही आपका मार्च अप्रैल में दूसरा टर्म होगा दोस्तों। तो टर्म वन के देखिए सब आपको सभी को पता है कि कोर्स में क्या-क्या है, ये जो स्क्रीन आप में आपको दिख रही है, जो आपको जो सिलेबस, ये सभी को पता है। मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या-क्या कोर्स जो है वो डिलीट हो चुका है। पहले एक रफ ओवरव्यू दे दूं। टर्म वन जो है वो आपके 40 नंबर का है, प्योरली एमसीक्यू बेस्ड है, 40 क्वेश्चंस ही आने चाहिए मेरे हिसाब से। अभी तक सीबीएसई ने इस पे भी कुछ क्लैरिफिकेशंस नहीं दिए हैं, but still what I feel is 40 questions ही होंगे आपके। केस स्टडी वगैरह भी आएंगी, केस स्टडी में कुछ भी नहीं होता दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं एक पैराग्राफ होगा आपके पास और फिर उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होंगे। बेसिकली इंग्लिश का जो अनसीन पैसेज होता है बिल्कुल कुछ कुछ वैसा ही, बस ये थोड़ा सा टेक्निकल होगा दोस्तों। तो ये सारी चीजें आपको पता है, एमसीक्यूज आएंगी, केस स्टडीज आएंगी, ये सारी चीजें आपको पता है। फंडामेंटल्स, चेंज इन रेशियो और एडमिशन ऑफ अ पार्टनर आने वाला है। बच्चे कह रहे हैं सर इसमें वैल्यूएशन ऑफ गुडविल कहीं मेंशन्ड नहीं है, तो बेटा बता देता हूं फंडामेंटल्स के अंदर ही उन्होंने वैल्यूएशन ऑफ गुडविल वाला टॉपिक डाल रखा है। तो fundamentals, valuation of goodwill, change in ratio, admission, ये सब कुछ आ रहा है। उसके अलावा शेयर्स आएंगे आपके पास 12 मार्क्स के, और फिर तीसरी जो किताब है, बेसिकली दूसरी किताब है एनालिसिस वाली, वो आएगा आपका 10 नंबर का, उसके अंदर बैलेंस शीट आएंगी और आपके पास रेशियो एनालिसिस आएंगी। तो काफी अच्छा स्टेप है सीबीएसई का, क्योंकि इन चैप्टर्स में से बहुत अच्छे एमसीक्यूज बनाए जा सकते हैं, बहुत अच्छी केस स्टडीज बनाई जा सकती हैं। सवाल है कि सर डिलीट क्या-क्या हुआ है। दोस्तों क्लियरली बता देता हूं, एडमिशन में जो पिछले साल डिलीटेड था वही डिलीटेड है अभी भी, मतलब कि कैपिटल एडजस्टमेंट नहीं आ रहा और प्रिपरेशन ऑफ बैलेंस शीट नहीं आ रही। उसके अलावा बाकी सब कुछ है। कुछ एडिशंस भी करे हैं, हाँ बेटा कुछ एडिशंस भी करे हैं। जैसे कि अगर मैं शेयर्स की बात करूं तो वहां पर प्राइवेट प्लेसमेंट और ईसॉप की जो थियरी है वो जरूर आएगी, एक एक दो दो नंबर की थियरी आ सकती है इसमें।
वैसे मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, सारा का सारा कोर्स सब कुछ वही है। सर प्रिपरेशन कैसे करनी है वो तो अभी मैं आपको बता दूंगा थोड़े से बाद में, लेकिन अभी टर्म वन टर्म टू के डिलीटेड कोर्स के बारे में बता देता हूं। टर्म वन में क्या क्या डिलीटेड है? कैपिटल एडजस्टमेंट और preparation of balance sheet. Term two की बात करी जाए दोस्तों तो जो बचे हुए टॉपिक्स हैं, retirement, death, dissolution, debentures, cash flow, comparative common size, ये सारी चीजें आएंगी और इसका आपका फुल फ्लेजेड बोर्ड का एग्जाम होगा जैसे होता है मार्च और अप्रैल के महीने में। 40 नंबर का पेपर होगा और दो घंटे दिए जाएंगे आपको इस पेपर को सॉल्व करने के लिए। तो काफी अच्छा टाइम है आपके पास और आप लोग को बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा इसकी। खैर वो सब तो टर्म टू की बात है, टर्म टू में हम लोग कर लेंगे, लेकिन अभी टर्म वन पे अगर फोकस किया जाए तो दोस्तों एमसीक्यूज में आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। अगर मैं डिलीटेड कोर्स की बात करूं दोस्तों तो डिलीटेड कोर्सेज में इसमें थोड़े काफी सारे डिलीशंस हैं, लेकिन है बहुत छोटे छोटे। जैसे अगर रिटायरमेंट की बात करी जाए तो कैपिटल एडजस्टमेंट आपके कोर्स में नहीं है। डेथ की बात करी जाए तो कैपिटल अकाउंट आपको नहीं बनाना है, एग्जीक्यूटर्स अकाउंट आपको नहीं बनाना है, और हाँ रिटायरमेंट में लोन अकाउंट भी आपको नहीं बनाना है। डिबेंचर्स की बात करी जाए तो इश्यू ऑफ डिबेंचर्स पूरा का पूरा है और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स जैसे लास्ट ईयर कट कर दिया गया था, इस साल भी पूरा का पूरा डिलीटेड है। कैश फ्लो स्टेटमेंट में सब कुछ आ रहा है और कैश फ्लो स्टेटमेंट में प्लीज ज्यादा मुश्किल क्वेश्चंस मत करना। हर साल बच्चों को बताता हूं, आपको भी बता रहा हूं, ज्यादा मुश्किल, ज्यादा अटपटे चटपटे क्वेश्चंस मत करना। कैश फ्लो हमेशा से ही आसान आता रहा है और अभी भी आसान ही आएगा। Propose dividend, provision for tax, depreciation, loss, profit on sale of asset, सिर्फ इन्हीं वाले एडजस्टमेंट्स में ज्यादा फोकस करिएगा और कुछ भी करने की आपको जरूरत नहीं है। तो दोस्तों अब जरा आपके एमसीक्यूज की स्ट्रैटेजी कर लेते हैं। बच्चों, बच्चों को ये लगता है कि सर एमसीक्यूज और केस स्टडी के लिए हम लोग सिर्फ एमसीक्यू और केस स्टडी कर लेते हैं, बहुत है। नहीं होगा दोस्तों, आपको कॉन्सेप्ट्स को एकदम स्ट्रांग रखना पड़ेगा, आपको क्वेश्चंस अच्छे से प्रैक्टिस करने पड़ेंगे जैसे आप लोग क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हो। पीएनएल अप्रोप्रिएशन पूरा बनाइए, पास्ट एडजस्टमेंट्स पूरा करिए, एडमिशन, चेंज इन रेशियो के फुल फ्लेजेड क्वेश्चंस करिए, शेयर्स के रेशियोज के फुल फ्लेजेड क्वेश्चन करिए, क्योंकि उसी के अंदर से आपको जब वो ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करोगे तभी आपको केस स्टडीज में आप महारत हासिल कर पाओगे। केस स्टडीज के लिए और एमसीक्यूज के लिए कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी इंपॉर्टेंट है और वो accounts में तभी मिल पाएगी आपको जब आपने पूरे के पूरे क्वेश्चंस की आपकी अंडरस्टैंडिंग बैठी है। ऑनेस्टली स्पीकिंग दोस्तों, पहले क्या होता था कि क्वेश्चन आ गया, बच्चों ने थोड़ी बहुत चीजें डाल दी, यार आठ में से छह तो मिल जाते थे, छह में से चार तो मिल ही जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है दोस्तों। अब आपको एमसीक्यूज के लिए आपको एकदम स्पॉट ऑन रहना पड़ेगा, आपको कॉन्सेप्ट पूरा पता होना चाहिए, कैलकुलेशन स्पीड अच्छी होनी चाहिए। और हाँ, कैलकुलेशन से याद आया, अपने कैलकुलेटर्स को और फोन को पढ़ते टाइम एकदम दूर रख दो, क्योंकि आपकी गंदी आदत है कि आप लोग कैलकुलेटर से या फोन से आप लोग कैलकुलेशंस करते हैं, उससे आपकी कैलकुलेशन बहुत वीक हो जाएगी। शेयर्स के लिए calculation are very important, एडमिशन रेशियोज के लिए कैलकुलेशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट, तो प्लीज कैलकुलेशंस पे फोकस करिए और उसके लिए आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते, उसके लिए बस फोन और कैलकुलेटर को रखो साइड में और बस अपना दिमाग पेन और पेपर के मदद से कैलकुलेशंस को इंप्रूव करिए। एमसीक्यूज के लिए कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट और कुछ नहीं। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस करिए, प्रैक्टिस करिए, सारी चीजें ऑटोमेटिकली हो जाएंगी। डिलीटेड कोर्स से काफी अच्छा ये फायदा है कि आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों। तो बस एमसीक्यूज की एक ही स्ट्रैटेजी है। और एक चीज और बता देता हूं, Offclasses जैसा कि पिछले साल भी हम लोग, अ, एमसीक्यू की अपनी सीरीज लाए थे, इस साल भी और बेटर हम लोग सीरीज लेकर आए हैं। आप लोग जिस स्क्रीन्स पे आपको नंबर दिख रहा है, आपको हमारी बुक्स भी दिख रही हैं, उन बुक्स को आप परचेज कर सकते हैं। स्क्रीन पे बस कॉल कर दीजिए, book your books and the books will be delivered to you. और अपने कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए Offclasses का हमारा ऐप है, उसके अंदर सारा का सारा जो डेटा है, सारा का सारा जो वीडियो है, सारा का सारा जो कॉन्टेंट है हमारा एकदम क्रिस्टल क्लियर है एमसीक्यूज के लिए। उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करिए, एमसीक्यूज को अच्छे से करते रहिए और अपने नवंबर दिसंबर के पेपर में चार चांद लगा दीजिए। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, एमसीक्यू करने के लिए फुल फ्लेजेड आपको करना पड़ेगा, पढ़ाई लिखाई करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस प्रॉपरली करना पड़ेगा। कैलकुलेशंस के लिए आपको अपना पेन और दिमाग इस्तेमाल करना है, कैलकुलेटर्स को अवॉइड करिएगा। This is the strategy for MCQs as well as case study. तो अच्छे से इस सारी चीज को करिएगा। हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन में सारा का सारा दे रखा है, जो केस स्टडी वाले टाइप क्वेश्चंस है जो सीबीएसई ने इशू करे थे, और जो भी, अ, टर्म वन टर्म टू का सिलेबस वगैरह है, डिलीटेड पोर्शन, सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग डाउनलोड करके देख सकते हैं। और अगर आपको हमारे प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स में या लाइव classes में कोई भी इंटरेस्ट हो तो आप लोग जो गिवन नंबर्स हैं उस पर कॉल करिए, देखिए कि यार किस टाइप का कंटेंट है हमारा, और अगर आपको पसंद आता है तो यू कैन बाय इट। और दोस्तों 77% हम लोग डिस्काउंट दे रहे हैं अगस्त के महीने में, uh, on the eve of our 77th Independence Day हम लोग 77% का डिस्काउंट दे रहे हैं। तो grab it with both your hands. आप अब हमारे एग्जीक्यूटिव्स को कॉल करिए और जब आपको लगे कि हाँ यार Offclasses जो है भैया वो तो हमारी पढ़ाई करवा देगा, उस टाइम पर आप इसको परचेज कर सकते हैं। सो दैट्स इट दोस्तों, Offclasses को सब्सक्राइब जरूर करिए, इस वीडियो को लाइक जरूर करिए और दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा, जिससे जिस भी बच्चे को इससे, अ, बेनिफिट मिलेगा। हर जगह शेयर कर दो यार, थोड़े से यार, अ, यूट्यूब बाबा जो है वो हमारी भी बात सुन लेगा अगर शेयर वगैरह करते हो, लाइक वगैरह करते हो, हम लोगों का भी काम बन जाएगा दोस्तों। अगली ट्यूटोरियल में मैं आपको थोड़ा बहुत कुछ पढ़ाऊंगा, सिखाऊंगा, समझाऊंगा। पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है, पूरी की पूरी वीडियोस में हम लोगों ने बहुत सारा कंटेंट डाल रखा है। अगर आपको किसी भी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर कुछ भी पूछना हो तो आप उस टॉपिक का नाम डाल दीजिए और अगली ट्यूटोरियल हम लोग उसी के ऊपर बनाएंगे। तो दैट्स इट दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आ, बस इसी तरह कंटेंट के लिए और पढ़ाई लिखाई करने के लिए Offclasses को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स अ लॉट दोस्तों, जय हिंद, मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल तक।